प्लाज किया जा रहा है जो स्मार्ट पार्किंग सिस्टम के साथ लगभग 750 फोर विलर की शमता के साथ तयार की जाएगी। दर्शनार्थी यहां से सीधे फुट ओवर ब्रिज के माध्यम से महकाल प्लाजा तक पहुँचेंगी। महकाल प्लाजा में दर्शनार्थियों के लिए एक अध्भूत दर्शनियस थल और पब्लिक प्लाजा होगा जिसे सनातन हिंदु धर्म एवं बैदिक थीम पर बनाया जा रहा है। बैठने योग्य छायादार स्थान की सविधवे विकसित होगी। महकाल प्लाजा से शद्धालू पात्वे के माध्यम से सीधे महकाल कॉरिडोर से जुडेंगे। महकाल कॉरिडोर मंदीर पहुँचने का मुख्य और आकर्शक पैदल एवं ए रिक्षा मार्ग है। इसे शिवथिम पर आधारित इस्तंभो, मूरल बॉल और छायादार विक्षों के साथ बनाया जा रहा है। यहां लगभग तीन-तीन मीटर के दो पैदल मार्ग के साथ 6 मीटर चौड़ा ए रिक्षा लें भी विकसित होगा। महाकाल विकास यूजना में रुद्र सागर का गहरी करण करते हुए शिप्रा नदी से जोड़ा जाएगा, जिससे पाइप के माध्यम से शिप्रा का जल रुद्र सागर में लाकर जल स्तर नियंत्रित किया जाएगा। साथी अंडर्ग्राउंड सिवरेज का कार्य पूर्ण होने के बाद वर्षा जल को फिल्टर करके शुद्ध जल रुद्र सागर में डाला जाएगा। महाकाल कॉरिडोर पर मेडवेज जोन का विकास किया जाएगा जिसमें क्राफ्ट बाजार और कमांड कंट्रोल सेंटर का विकास किया जाएगा। शेहनाई द्वार के सामने वेटिंग होल का निर्मान, नंदी होल का विस्तार एवं महराज बाड़ा सम्मीलन, रुद्र सागर शिखर दर्षन, विशेश एवं आपात कालीन दर्षन के लिए अतिरिक्त प्रवेश और निर्गम व्यवस्था, विजिटर फसिलिटी सेंटर दो का विकास, नाग चंदरिश्वर मंदिर दर्षन सेतू, महाकाल विकास यूजना के अंतरगत, शेहनाई द्वार के सामने की भूमी का दिक।